Everyone, welcome to the channel Nitesh Education 27। Friends, मैं इस चैनल पर UGC NET paper first and paper two education की तैयारी करवाता हूं। साथ ही साथ ऑल ओवर इंडिया किसी भी प्रकार की टीचिंग वैकेंसीज और पीएचडी एडमिशन, साथ ही साथ UGC NET से रिलेटेड किसी भी प्रकार की रेगुलर अपडेट्स को आप लोगों को लगातार देता रहता हूँ। तो मेक श्योर आप लोग चैनल को जरूर सब्सक्राइब, लाइक एंड शेयर कर लीजिए। स्टार्ट करते हैं। तो आज हम लोग डिस्कस करेंगे UGC NET की आंसर की, जो कि 26 दिसंबर 2021 के both shift, shift one and shift two के क्वेश्चंस को हम लोग डिस्कस करेंगे। तो जैसा कि मैंने पहले ही बताया, यहाँ पर हम उसी उन्हीं क्वेश्चंस को डिस्कस करते हैं जो स्टूडेंट द्वारा बताए जाते हैं। मेमोरी लेवल बेस्ड क्वेश्चन होते हैं। एग्जैक्टली तो नहीं हो सकता, लेकिन हाँ 90% एग्जैक्ट क्वेश्चन बच्चों को कुछ पता होते हैं, उसको हम लोग डिस्कस कर लेते हैं। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन जो आपका पूछा गया था, G E R in N E P twenty twenty से रिलेटेड, यानी कि 2020 जो न्यू एजुकेशन पॉलिसी 2020 है, 2020 है, उसमें ग्रॉस एनरोलमेंट रेट का क्या टारगेट रखा गया है, क्या बात कही गई है। तो जैसा कि आपकी स्क्रीन पर दिख रहा है, जो एन ई पी है, the new education policy targets a hundred percent gross enrolment rate in school education in next ten years by the year twenty thirty. यानी कि 2030 तक न्यू एजुकेशन पॉलिसी क्या कहता है, hundred percent gross enrolment rate achieve करने की बात कहता है। तो ये क्वेश्चन पूछा गया होगा कि दो हज़ार तीस तक जो है एन ई पी ट्वेंटी ट्वेंटी कितने percent gross enrolment rate G R G E R को अचीव करने की बात कहता है, तो कितने परसेंट, हंड्रेड परसेंट। ठीक है, आगे देखिए क्या है। अगर हम बात करें, the policy aims to increase the higher education G E R to fifty percent by twenty thirty five. अब एडिशनल इन्फॉर्मेशन यहाँ पर ये है कि मान लीजिए आगे क्वेश्चन में ये पूछा जा सकता है आने वाले एग्जाम में कि 2035 तक gross enrolment rate according to the N E P twenty twenty कितना सेट किया गया है, तो कितना है ग्रॉस एनरोलमेंट रेट, 50% करने की बात कही गई है। आगे देखिए इसमें लिखा है एन ई पी और क्या कहता है, एन ई पी ये कहता है कि जो जीडीपी है भारत की, उसके लिए उस, उसका जो छः प्रतिशत है वो एजुकेशन बजट के लिए एलोकेट, एलोकेट किया जाए। देखिए ये कोई नई बात नहीं है, ये जो छः प्रतिशत जी डी पी की बात की गई थी ये 1986 की पॉलिसी में भी कही गई थी, लेकिन आज तक जो है हम लोग या हमारी सरकार जो है छः प्रतिशत बजट एलोकेट नहीं कर पाई है। लेकिन अब फिर से इस ये बात चर्चा में आ गई है कि छः प्रतिशत जो है खर्च किया जाए जीडीपी का भारत की शिक्षा पर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका जो पूछा गया था, फर्स्ट यूनिवर्सिटी इन इंडिया, तो जो दिए गए ऑप्शंस थे अगर हम उसमें बात करें तो स्टूडेंट्स ने बताया यूनिवर्सिटी ऑफ कैलकाटा, मुंबई, मद्रास, इस टाइप के ऑप्शंस थे। तो दिए गए ऑप्शंस में से जो राइट आंसर होगा यूनिवर्सिटी ऑफ कैलकाटा होगा 1857 में, और वेस्ट बंगाल कैलकाटा में सिचुएटेड है, जो कि 24 जनवरी उन्नीस में इस्टेब्लिशमेंट हुआ था इसका। और अगर हम बात करें साथ ही साथ देखिए उन्नीस सौ सत्तावन में तीन यूनिवर्सिटीज़ इस्टेब्लिश की गई थी, university of Bombay, university of Madras, university of Calcutta. अगर ऑप्शन में कहीं आपके मान लीजिए ये होता सीनेट ऑफ सेरामपुर कॉलेज, जो कि बाद में जिसे यूनिवर्सिटी का दर्जा दिया गया नाइनटीन एटीन ट्वेंटी नाइन में। देखिए यहाँ पर स्लैश में इसीलिए लिखा गया है कि एटीन एटीन में ये एटीन में ये कॉलेज था, बाद में इसे यूनिवर्सिटी का दर्जा दे दिया गया ट्वेंटी नाइन में। इसीलिए कभी-कभी स्टूडेंट्स कंफ्यूज हो जाते हैं कि यूनिवर्सिटी ऑफ कलकत्ता होगा या सीनेट ऑफ सेरामपुर कॉलेज। तो यूनिवर्सिटी ऑफ कलकत्ता he right answer होगा अगर फर्स्ट यूनिवर्सिटी की बात की जाए। साथ ही साथ अगर मैं बताना चाहता हूँ, मैं बताना चाहता हूँ कि एंशिएंट यूनिवर्सिटी की बात करें, ओल्डेस्ट की बात करें तो नालंदा यूनिवर्सिटी का आप लोगों ने नाम सुना होगा। अगर ये बात कहें तो नालंदा यूनिवर्सिटी जो है सबसे पुरानी यूनिवर्सिटी है, वो विश्व के स्तर पे भी है, इंडिया के स्तर पे भी है। तो यहाँ पर जो है मैंने पूरी लिस्ट दे रखी है लगभग ट्वेंटी कॉलेजेस की, तो कौन सा कॉलेज कब इस्टेब्लिश हुआ। अब देखिए जैसे अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी पूछा गया था कब इस्टेब्लिश हुआ पिछले एग्जाम्स में, तो एटीन सेवेंटी फाइव में। इलाहाबाद यूनिवर्सिटी एट्टी सेवन में है, बी एच यू नाइनटीन सिक्सटीन में है, यूनिवर्सिटी ऑफ मैसूर नाइनटीन सिक्सटीन। तो इस तरीके से ये सारी लिस्ट, लिस्ट है, इसको आप लोग आराम से देख लीजिएगा ध्यान से। हम लोग बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका पूछा गया था what is firewall, firewall क्या है। तो फायरवॉल जैसा कि देखिए पिछले एग्जाम्स में भी पूछा जा चुका है। तो फायरवॉल देखिए होता क्या है, a firewall is a network security system that monitors and controls incoming and outgoing network traffic based on pre determined security rules. देखिए सिंपल सी लैंग्वेज में अगर हम बात करें तो न-, जो फायरवॉल है आपके इंटरनेट को सिक्योरिटी प्रोवाइड करता है, हैकिंग से बचाता है कि आपका डेटा कोई हैकर चुरा ना ले, उससे कौन रक्षा करता है, आपका firewall. Firewall typically establish a barrier between a trusted network and an untrusted network such as the internet. यानी कि जो भी अनट्रस्टेड नेटवर्क होता है, जो कह लीजिए थीव्स होते हैं, उनसे बचाता है कौन, फायरवॉल बचाता है। अगर हम इसके और टास्क की बात करें तो ये देखिए defend resources, validate access, manage and control network traffic, यानी नेटवर्क ट्रैफिक को कंट्रोल करने का काम करता है, एक्ट एज इंटरमीडियरी और record and report on events. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपका पूछा गया था, देखिए चॉइस बेस्ड क्रेडिट सिस्टम से बार बार क्वेश्चन पूछा जा रहा है। टाइप्स ऑफ CBCS पूछा गया था, स्टूडेंट्स बता रहे थे। तो चॉइस बेस्ड क्रेडिट सिस्टम क्या होता है पहले ये देख लेते हैं। तो देखिए ये इंट्रोड्यूस किसके द्वारा किया गया था, introduced by university grant commission, यानी कि यूजीसी ने इसे लाया था चॉइस बेस्ड क्रेडिट सिस्टम को। ये है क्या देखिए, CBCS offers an effective learning platform for students by broadening the horizons of education. It is a student centric course. देखिए सी बी सी एस क्या है, स्टूडेंट सेंट्रिक कोर्स है, यानी टीचर सेंटर्ड नहीं है, स्टूडेंट सेंट्रिक कोर्स है। That allows students to choose their subject according to their needs, current levels of students. यानी ये स्टूडेंट्स को अलाउ करता है कि वे अपने लर्निंग नीड्स, अपने इंटरेस्ट और अपने क्राइटेरिया के हिसाब से सब्जेक्ट को चूज़ करें। इसमें किसी का कि कोई जोर नहीं रहता इस पर, स्टूडेंट स्वतंत्र होता है अपने हिसाब से सारे कोर्सेज को चुनने के लिए, ठीक है। आगे देखिए क्या लिखा है, the subjects can be at a basic और एडवांस लेवल। सब्जेक्ट बच्चे के लेवल के हिसाब से बेसिक भी हो सकता है, एडवांस भी हो सकता है। आगे देखिए क्या है, this helps student to pursue courses of their choice, study at their own pace, learn extra courses and acquire more than the required credits. वही जो मैंने बात कही, ये बच्चे के अपनी लर्निंग पेस के हिसाब से, अपनी स्पीड के हिसाब से, अपनी चॉइस के हिसाब से प्रोवाइड करता है एजुकेशन को, ठीक है। इसमें क्या है देखिए, सी सी बी सी एस किन किन चीज़ों पर इन्फेसाइज करता है, group discussions, assignments, class activities and internal examinations, ये ज़्यादा से ज़्यादा करवाएं जाए इस बात पर जोर देता है। अब मेन क्वेश्चन जो आपका पूछा गया था उसकी बात करें तो three types of course offered by C B C S, तीन टाइप के कोर्स ऑफर किए जाते हैं चॉइस बेस्ड क्रेडिट सिस्टम में। पहला है कोर कोर्सेज। अब कोर कोर्सेज क्या, माफ़ कीजिएगा, कोर कोर्सेज क्या होते हैं, इसमें क्या होता है, core subject compulsory to complete the credit requirement, यानी कि बच्चों को ये ये सब्जेक्ट्स लेने ही पड़ते हैं, पढ़ने ही पड़ते हैं, कंपलसरी हैं क्रेडिट के रिक्वायरमेंट के लिए, यानी क्रेडिट अर्न करने के लिए। इलेक्टिव कोर्सेज कौन से हैं, ऐसे courses these subjects have more generic content and aim to increase the student skills, but students के स्किल्स को बढ़ाने के लिए ये कोर्सेज होते हैं, ठीक है। The two subjects which are not in their curriculum, यानी कि they expose the student to subject which are not in their curriculum, यानी ये ऐसे सब्जेक्ट होते हैं जो बच्चे के करिकुलम में इन्वॉल्व नहीं होते हैं, लेकिन वो उनकी पर्सनल इंटरेस्ट पर उन्हें दिए जाते हैं, ठीक है। अगला है तीसरा foundation, also refer to as ability enhancement course, इसे हम लोग और क्या कहते हैं, एबिलिटी इन्हांसमेंट कोर्स भी कहते हैं। The foundation course offer value based subjects that lead to knowledge enhancement. In courses को लेने से बच्चों को क्या होता है, नॉलेज इन्हांसमेंट होता है, ठीक है। आगे अगर हम बात करें सी बी सी एस की ग्रेडिंग सिस्टम क्या है, तो सी बी सी एस का जो ग्रेडिंग सिस्टम है यू जी सी के द्वारा जो बनाया गया है एग्जामिनेशन मैनेजमेंट का, तो यहाँ मोटा मोटा हम लोग बात कर लेते हैं कि अगर बच्चा टेन ग्रेडिंग पॉइंट ला रहा है, यानी मान के चलिए लगभग नाइन्टी परसेंट से हंड्रेड परसेंट के बीच में बच्चे के मार्क्स हैं। ये क्वेश्चन, ये इस चीज़ को मैंने अपने पिछली वीडियो में भी जब ये क्वेश्चन पूछा गया था तो वहाँ पे भी डिस्कस किया है, तो आप चौबीस दिसंबर वाली वीडियो में देख सकते हैं इसको।
यानी कि बच्चा अगर 90 से 100 परसेंट के बीच में है तो 10 ग्रेड पॉइंट्स उसे मिलेंगे और आउटस्टैंडिंग उसे ओ लेटर ग्रेड दिया जाएगा। 9 ग्रेड पॉइंट वाले को ए प्लस एक्सीलेंट, इसी तरीके से ये सारे हैं। पास वाला बच्चा 4 ग्रेडिंग पॉइंट मिलेगा पास वाले को, और जो फेल है या एबसेंट है उसे 0। तो ये C B C S grading system है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका पूछा गया था नंबर सीरीज से, अजीब सा क्वेश्चन था, लेकिन नंबर सीरीज़ में क्या है, कोई कोई भी ट्रिक्स कोई भी टिप्स लग सकती है, कोई इसमें फिक्स्ड रूल नहीं होता, कोई मेथड नहीं होता। समझ लीजिए ये एक चांस है आपका जो मेथड यहाँ पर लग जाए। तो क्वेश्चन था seven eight nine ten twelve fourteen sixteen eighteen twenty four twenty eight, next term बताना था क्या है। तो देखिए सात आठ नौ दस ये एक साथ हैं, उसके बाद इस सब में एक एक का गैप है, वन वन का डिफरेंस है। फिर बारह चौदह सोलह अठारह इसमें टू टू का गैप है। फिर उसके बाद जब यहाँ से ट्वेंटी फोर से एट हो, स्टार्ट हो रहा है तो चौबीस चार अट्ठाईस चार बत्तीस, यानी कि प्लस फोर का जो है डिफरेंस नेक्स्ट नंबर में है, यानी twenty four plus four twenty eight, फिर twenty four plus four that is thirty two. तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर होना चाहिए थर्टी टू। बाकी UGC NET क्या आंसर देता है देखते हैं। वैसे यहाँ पर यही पैटर्न फॉलो हो रहा है, आप लोग भी बताइएगा अगर कोई और पैटर्न फॉलो होता है तो उसको भी डिस्कस कर लिया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका जो पूछा गया था ये भी जो था समझ लीजिए रैंडम था और इसमें भी कोई भी मेथड लग सकता है, क्योंकि जब भी देखिए इस टाइप के क्वेश्चन हो, नंबर्स काफ़ी बड़े हों, जैसे पहला नंबर है nineteen thousand sixteen six hundred forty eight, फिर सेवनटीन ट्वेंटी एट, फिर वन हंड्रेड ट्वेल्व। तो इसमें वैसे अगर मोस्टली जो आपका लगता है डिविजिबिलिटी रूल लगता है, लेकिन यहाँ पर डिविजिबल होने का कोई चांसेस है नहीं, क्योंकि सेवनटीन ट्वेंटी एट को जब आप इससे डिवाइड करेंगे तो इलेवन पॉइंट समथिंग कुछ आएगा, फिर वन हंड्रेड ट्वेल्व को सेवन ट्वेंटी एट से डिवाइड करेंगे तो टेन पॉइंट समथिंग कुछ आएगा, मान के चलिए जो भी काफ़ी आगे तक नंबर आएगा, तो लेकिन वो कुछ बैठेगा नहीं इसमें। तो आगे अगर हम बात करें, अगर यहाँ पर थोड़ा सा कॉमन सेंस की बात करें, बहुत ही ईजी क्वेश्चन है। जब आप इसको आपस में मल्टीप्लाई करेंगे, यानी ये जो one nine six four eight है, one into nine into six into four into eight करेंगे तो ये आपका आ जाएगा वन सेवन टू एट, ठीक है। यानी नौ छक्का चौवन और चौवन चौका दो सौ सोलह और दो सौ सोलह अट्ठे, ये आपका जैसे मल्टीप्लाई करेंगे तो वो सत्रह सौ अट्ठाईस इसका आंसर आ जाएगा। फिर सत्रह सौ अट्ठाईस के जो नंबर्स हैं इसको जब आपस में मल्टीप्लाई करेंगे तो one into seven into two into eight that is आपका आएगा सात दूनी चौदह, चौदह अट्ठे एक सौ बारह, ठीक है। तो ये आपका वन हंड्रेड ट्वेल्व फॉलो हो रहा है। तो यहाँ पर हम इस पैटर्न को देखते हुए हम यहाँ पर क्या करेंगे, अगला जो नेक्स्ट नंबर आएगा क्या आएगा, ये आएगा one into one into two, क्योंकि वन हंड्रेड ट्वेल्व के सारे नंबर्स को आपस में मल्टीप्लाई करें कर देंगे जैसा कि सब नंबर्स में किया है। तो ये आपका आंसर आएगा वन इंटू वन वन और वन इंटू टू टू, यानी ऑप्शन में अगर ऑप्शन नंबर ए टू था तो वो राइट आंसर होगा, आंसर टू आएगा, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन आपका पूछा गया था, एग्जैक्ट क्वेश्चंस तो स्टूडेंट नहीं बता पाए हैं, लेकिन कुछ मोटा मोटा उन्होंने बताया वाटर बॉर्न पैरासाइट डिजीज़। तो वाटर बॉर्न डिसीज़ तो कई होती हैं, लेकिन इसमें क्वेश्चन शायद ये था कि जो वाटर में जो पैरासाइट्स होते हैं उससे रिलेटेड डिसीज़ेस कौन-कौन सी है। तो अगर हम बात करें, यहाँ पर मैंने जनरली यहाँ पर लिख दिया है कि the water borne parasites disease, सबसे पहले तो आपका जियार्डिया लैम्बिया, लैम्ब्लिया ये डिसीज़ है, अगर ऑप्शन में होगा तो ये सही होगा, या फिर Naegleria fowleri, Acanthamoeba SPP, Entamoeba histolytica, Cryptosporidium parvum, Cyclospora cayetanensis, Isospora belli and the microsporidia are reviewed. ठीक है, यानी ये इतनी डिसीज़ है, ऑप्शंस में जो भी हो आप कमेंट के द्वारा बताइएगा मुझे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका पूछा गया था green house gases emissions target by 2030, यानी कि जो दो वर्ष 2030 तक भारत ने जो है कि कितने प्रतिशत ग्रीन हाउस गैसेस को कम करने की बात की है। तो इसका जो राइट आंसर होगा, जैसा कि आपकी स्क्रीन पर दिख रहा है, by 2030 Mister Modi says India will reduce the emissions intensity of its economy by 45%, that's of all green house gases not just CO2। यानी कि जितनी भी ग्रीन हाउस गैसेस हैं CO2 के अलावा, उन सबको कुल मिलाकर भारत ने बात की है कि 45% रिड्यूस करने की बात 2030 तक इन्होंने की है। किसने? हमारे पीएम मोदी जी ने। आगे क्या है, a more ambitious target than the previous goal. Previous goal क्या रखा था इंडिया ने? 33 to 35% cut in its emissions intensity. यानी कि अगर अब आने वाले पेपर में ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि जो 2005 में इंडिया ने ग्रीन हाउस गैसेस के एमिशंस को कट करने की बात कितने परसेंट की थी, तो ये 33 टू 35% की थी, लगभग 35% तक। और अब जो नया गोल सेट किया है 2030 तक 45% ग्रीन हाउस गैसेस एमिशंस को कट करने की बात की है मोदी जी ने। ठीक है, एडिशनल इन्फॉर्मेशन की बात करें तो यहाँ पर एडिशनल इन्फॉर्मेशन मैंने यहाँ पर ये दे रखी है। Prime Minister Narendra Modi has set his country a target of net zero green house gas emission by 2070। और पीएम मोदी जी ने ही वर्ष 2070 तक net zero green house gases emission का भी टारगेट रखा है। तो आने ये आने वाले एग्जाम में मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो सकता है, इसको अच्छे से पढ़ लीजिएगा। ठीक है, तो ये क्वेश्चन पूछा गया था। नेक्स्ट अगर हम बात करें यूजीसी के फंक्शंस की से रिलेटेड क्वेश्चन पूछा गया था कि यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन जो है हायर एजुकेशन या फिर फंक्शन यूजीसी हमारी जो है संस्था, उसका क्या कार्य है, फंक्शन क्या है। तो देखिए यूजीसी के कई कार्य हैं, जैसा कि आपकी स्क्रीन पर दिख रहा है। To inquire into the financial needs of the universities, यानी कि यूनिवर्सिटीज़ विश्वविद्यालयों की फाइनेंशियल नीड को पूरा करना।
Allocate and disburse grants to universities and college of their development and maintenance, यानी कि जो भी यूनिवर्सिटीज़ हैं एंड कॉलेजेस हैं इंडिया में, उनके लिए ग्रांट्स एलोकेट करना, किसके लिए, उनके डेवलपमेंट और मेंटेनेंस के लिए ग्रांट्स एलोकेट करना यानी अनुदान देना। देखिए इसका फुल फॉर्म ही है विश्वविद्यालय अनुदान आयोग, तो अनुदान से ही समझ जाइए, अनुदान देना। Advising central and state governments on the measures of the improvement of university education, यानी कि यूनिवर्सिटी एजुकेशन या हायर एजुकेशन को और इम्प्रूव करने के लिए, समय के साथ बनाने के लिए, वर्ल्ड एजुकेशन के लेवल पे लाने के लिए एडवाइजिंग करना यानी सलाह देना, किसको, सेंट्रल और स्टेट गवर्नमेंट दोनों को। आगे है promote and coordinate university education, university education को ज़्यादा से ज़्यादा प्रमोट करना और कोऑर्डिनेट करना। Institute fellowship and scholarship provide करना, यानी कि जो भी इंस्टीट्यूट्स हैं, कॉलेजेस हैं, यूनिवर्सिटीज़ हैं, उन्हें फेलोशिप और स्कॉलरशिप प्रोवाइड करने की बात कहता है। जैसे उस दिन एक पिछली वीडियो में मैंने डिस्कस भी किया था, जे आर एफ फेलोशिप है, एम ई टी फेलोशिप है, कई फेलोशिप, लगभग चौदह से ज़्यादा फेलोशिप दी जाती हैं यूजीसी के द्वारा। अब यूजीसी की बेसिक इन्फॉर्मेशन की बात करें तो देखिए क्या है, established in November 1956। UGC कब इस्टेब्लिश हुआ था? नवंबर 1956 में। आगे आने वाले पेपर में पूछा जा सकता है। ये क्या है, ये एक स्टैचुरी बॉडी है, statutory body of the government of India through an act of parliament for the coordination, determination and maintenance of standards of university education in India. यानी ये इसका फंक्शन है, coordination, determination and maintenance of standards of university in India. आगे अगर हम बात करें, UGC has decentralise its operation by setting up six regional regional centres. इसके सिक्स रीजनल सेंटर्स हैं यूजीसी के, आने वाले पेपर में पूछा जा सकता है। कौन कौन से हैं? पुणे, हैदराबाद, कोलकाता, भोपाल, गुवाहाटी और बेंगलोर, छः जगह हैं, ठीक है। बाकी हेड ऑफिस कहाँ पर है? New New Delhi, Firoz Shah road. Next question आपका पूछा गया था, which states has maximum number of university in India, यानी कि भारत के किस राज्य में सबसे ज़्यादा यूनिवर्सिटीज़ हैं। तो देखिए अभी ए, असर की रिपोर्ट, एश रिपोर्ट आई है, ए एस एच ई की रिपोर्ट 2021 की आई है, उसके अकॉर्डिंग सबसे ज़्यादा जो यूनिवर्सिटीज़ इंडिया में हैं किस स्टेट के पास है? राजस्थान स्टेट के पास। The state of Rajasthan has the highest number of general universities in the country with a total of fifty university, यानी कि सबसे ज़्यादा यूनिवर्सिटी किसके पास है? राजस्थान स्टेट के पास पचास यूनिवर्सिटीज़ हैं, ठीक है, पचास यूनिवर्सिटीज़ राजस्थान में हैं। उसके बाद सेकंड नंबर पे आपका आता है यूपी, उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश में टोटल फोर्टी सेवन यूनिवर्सिटीज़ हैं। थर्ड नंबर पे आपका है गुजरात, फोर्टी टू यूनिवर्सिटीज़। फिर है आपका Tamil Nadu has the highest number of technical universities. अब आगे आने वाले पेपर में ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ से बन सकता है कि किस स्टेट में सबसे ज़्यादा टेक्निकल यूनिवर्सिटीज़ हैं। तो ऑप्शन आंसर क्या सही होगा आपका? Tamil Nadu has the highest number of technical universities, that is eighteen, अठारह यूनिवर्सिटीज़ हैं। उसके बाद यूपी है टेक्निकल यूनिवर्सिटीज़ में, जिसमें तेरह यूनिवर्सिटीज़ यूपी में हैं। तो ये इस एस रिपोर्ट जो है A S H E report twenty twenty one के अकॉर्डिंग बात की गई है यहाँ पर। बाकी इससे रिलेटेड पूरा इस पैरा को पढ़ लीजिएगा, काफ़ी क्वेश्चन इससे रिलेटेड पूछे जा सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका पूछा गया था, एग्जैक्ट तो नहीं याद है, क्योटो प्रोटोकॉल और पेरिस एग्रीमेंट से रिलेटेड मैचिंग का क्वेश्चन कुछ पूछा गया था। तो मैंने यहाँ जनरल टर्म में दोनों को लिख दिया है कि आपको समझ में आ जाए कि क्योटो प्रोटोकॉल और पेरिस एग्रीमेंट है क्या, ठीक है। तो दोनों रिलेटेड है यूएन क्लाइमेट एग्रीमेंट्स से। देखिए क्योटो प्रोटोकॉल अगर हम बात करें, क्रिएट कब बना था, वॉज क्रिएटेड इन 1997, उन्नीस सौ सत्तानवे में, और उसके बाद 2005 में इसे हो गया था, ठीक है। Had two periods from 1997 to 2020। और पेरिस एग्रीमेंट की बात करें तो ये नवंबर 2016 में आया था और इसमें हर पाँच साल पे इसकी समीक्षा करने की बात की गई है। Legally binding agreement to decrease green house gases. Kyoto protocol का मेन एम क्या था, ग्रीन हाउस गैसेस को क्या करना, ग्रीन हाउस गैसेस को मैनेज करना, कंट्रोल करना, इस पर बात की गई थी। ये क्या है, not legally binding commitment to reduce emissions increase. ये भी वही बात करता है ग्रीन हाउस गैसेज एमिशंस को कंट्रोल करने की, लेकिन ये लीगली नहीं, ये नॉट लीगली बाइंडिंग है, लीगली बाइंडिंग नहीं है, ठीक है। अगला है original commitment to decrease overall emissions by five percent from nineteen ninety levels. यानी कि क्योटो प्रोटोकॉल क्या कहता था कि जो भी ग्रीन हाउस गैसेस का एमिशन है 1990 के का जो लेवल था ग्रीन हाउस गैसेस का, उससे 5% रिड्यूस करने की बात करता है कौन, क्योटो प्रोटोकॉल। लेकिन ये, ये क्या बात करता है Paris agreement, overall goal to limit global temperature to 1.5 degree Celsius above pre industrial levels, यानी कि दो डिग्री सेंटीग्रेड से नीचे रखना और कहाँ तक लाने का प्रयास करना, ग्लोबल टेम्परेचर को डेढ़ डिग्री सेंटीग्रेड या 1.5 डिग्री सेल्सियस ग्लोबल टेम्परेचर लाने की बात कौन करता है, पेरिस एग्रीमेंट कहता है, ठीक है। तो ये इसका था आपका बेसिक डिफरेंस था, मैंने यहाँ डिस्कस कर दिया। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका पूछा गया था, मैचिंग था, क्वेश्चन था, आईसीटी बेस्ड था, इनपुट आउटपुट से रिलेटेड एग्जैक्ट क्वेश्चन नहीं पता है, फिर भी मैंने यहाँ एक सैंपल यहाँ पर दे दिया है कि हार्ड डिस्क का क्या काम है, डेटा क्या है, स्टोरेज डिवाइस है, इनपुट क्या है, गीगो क्या है, इस टाइप का मैचिंग के लिए आया था। तो ये एग्जैक्ट क्वेश्चन बच्चों को नहीं याद है तो मैंने नहीं डिस्कस किया यहाँ पर। तो आगे बात करें, स्टूडेंट्स ने बताया है कॉन्टीन्यूअस एंड कॉम्प्रिहेंसिव इवैल्यूएशन की रैंकिंग आई थी स्टेट वाइज, इससे क्वेश्चन पूछा गया था। ये भी एग्जैक्ट क्वेश्चन बच्चों को नहीं आता तो मैंने डिस्कस नहीं किया है, केवल यहाँ पर लिख दिया है। प्रोबेबिलिटी एंड नॉन प्रोबेबिलिटी से रिलेटेड आया था क्वेश्चन। बाकी असर्शन एंड लॉस जो आपका ए ई आई ओ से आया था, कथन निष्कर्ष था, डी आई ईजी आई थी, और यूनिवर्सिटी और स्टेट का नाम मैचिंग आया था, स्टूडेंट्स बता रहे थे। और स्वयं से रिलेटेड क्वेश्चन आया था और परसेंटेज एंड रेशियो से रिलेटेड क्वेश्चन आया था। तो ये एग्जैक्ट क्वेश्चंस नहीं बता पाए स्टूडेंट, इसलिए मैंने डिस्कस नहीं किया है, लेकिन यहाँ पर मैंने बता दिया है क्या क्या पूछा गया था। तो आशा करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर कोई कन्फ्यूजन तो आप मुझसे कमेंट के द्वारा पूछ सकते हैं।
और यदि आप UGC NET paper first और पेपर टू एजुकेशन साथ ही साथ किसी भी प्रकार की नोटिफिकेशन पाना चाहते हैं एजुकेशन से रिलेटेड, तो ज़रूर इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.